हुड़केश्वर पुलिस थाने के अंतर्गत लाड़ीकर लेआउट में दहेज के तौर पर बहू से मायके से पांच लाख रुपए लाने की मांग की गई। परिजनों ने मांग पूरी नहीं करने पर उसका गला घोटने का प्रयास किया गया। पीड़िता की शिकायत पर पुलिस ने सास और ससुर के खिलाफ मामला दर्ज किया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार अपने ससुराल में रह रही रोशनी ने बताया कि यह उसका और उसके पति महेश का दूसरा विवाह है। परिवार वालों ने पूरी रीति रिवाजों से 3 अगस्त 2021 को शादी करवाई थी, लेकिन शादी की पहली ही रात उसे पता चला कि महेश शारीरिक संबंध बनाने में असमर्थ है। शादी से पहले यह बात न बताने को लेकर रोशनी अपने पति और ससुराल वालों से नाराज थी। रोशनी ने पुलिस को बताया कि नाराजगी जताने पर महेश ने उसे 10 दिनों में इलाज करवाने का वादा किया, लेकिन कुछ नहीं बदला। ऐसे में रोशनी ने यह बात अपने भाई और भाभी को बताई, जहां से यह महेश के बहनोई तक पहुंच गई। इससे रोशनी के ससुराल वाले नाराज हो गए और घर की बदनामी का आरोप लगाते हुए उसे परेशान करने लगे। इस बीच 27 नवंबर की रात को उसे गला घोटने का प्रयास किया गया। पुलिस से पति महेश प्रकाश गुरमुले, ससुर प्रकाश गणपतराव गुरमुले और सास लीला प्रकाश गुरमुले के खिलाफ दहेज कानून समेत विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी।